दबंग विदायक राम भाई, चर्चा में रहने वाली विदायक राम भाई, मुखर्ता से पेश आने वाली विदायक राम भाई, विदायक जी के मैरिज गार्डन पर चला प्रशाशन का डंडा जी आम, JCP मशीन चल गई, अतिकरमन टूट गया, और उसके बाद जब विदाय एक रामबाई ने जूल दिये हाथ और कह दिया त्याचार मत करो वरना लाशें उठाने पड़ेगी जरा विधायक जी प्रशाशन का आमना सामना देखिए जूट का पुलिंदवान के रखा यह से वेक्ति पर कारवाई ने हो खें दोशों पर कारवाई हो रहे हैं इस संसार में कहां सुनी कि आज एक रखनवारे के ऊपर एक रखनवारों भूसा बड़ो रखनवारों वाद दुक्का ल्याम रगा रहा है हमां निरेदन है मेडम ऐस जोड़ रहा है आप लोग मुल्जिम ढूड़ो घर चान ले जहां जाने होते जा मिलेजु भाई आपको जो सही लगे मुल्जिम के साथ करो पर ऐसे काम मत करो जीसे आरा आदमी को भरोसा ही उड़ जाए विलकुल कानून पर ने सब पर हमोने सुए न्याय मांग रहे हैं अज के कितने समय से न्याय मांग रहे हम भी भाई पुलिस नाम जोड़ रही भाई पुलिस काड रही आज बाईसतरी साध्मी भीतरे जेल में बंद हैं तो सबको मालूम है सच्चा ही किया है लेकिन क्या सत्त्त क्या ऐसे ही गुम राय रहे है मैडम को उउच्छि की कोई देखा आपने किस तरीके से आमना सामना हुआ खबर में आपको बता देता हूँ खबर ये है कि दो साल से फरार चल रहे देविन चुरसी अहत्यकांड मामले में विधायक रामबाई के पती गोविन जिंग पर अब प्रशाशन का श्रिकंजा कसरा है गरफतार करने को लेकर यही वज़े है कि पुदवार को प्रशाशन ने यहां पर अपना एक्शन लिया व दीजीपी से कहा था क्या मत प्रदेश में जंगल राज कायम है अब तक आपने गिरफतार नहीं किया क्योंकि इस पूरे मामले में ये भी आपको पता है कि मामले में जो निशली अदालत के जस्त थे उन्होंने तक कहा था सुरक्षा की गोहाल लगाई थी कि इस मामले की प्रशाशन सक्री होता हुए नजर आया लेकिन विधायक जी का ये सरूफ भी पहली बार नजर आया जिसमें विधायक राम भाई हाँ जोड़े हुए नजर आई और ये भी कहा दिये प्रशाशन से कि अत्याचार मत करो अत्याचार मत करो परना लाशे उठाने पड़ सकती दिरासल पूरे मामले में अब प्रशाशन हो चुका है, सक्री और कहा जा रहा है कि कभी भी गिरफ्तारी हो सकती है, रामभाई के पती, गोविन सिंग की, लेकिन देखने वाली बात ये है, कि दबंगाई से पेश आने वाली विधायक रामभाई, कि इस पूरे कदम के बाद, अब प्रशाशन जो है लगातार जिस तरीके से एक्शन ले रहा है प्रशाशन का ये एक्शन कितना कारगर साबित होता है ये देखना होगा आप देखते रहें एमपी तक